सभी साथियों को नमस्कार। wardha B.Ed में सम्मिलित होने वाले साथियों, आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं इस वीडियो में wardha जो B.Ed प्रवेश परीक्षा आयोजित हुई वो ऑनलाइन माध्यम से थी, उसकी answer Key जारी नहीं की जाएगी क्योंकि ये केवल ऑनलाइन मोड में टेस्ट था, इसका पेपर भी आप लोगों के पास नहीं होगा। आपकी याददाश्त के आधार पर या साथियों की याददाश्त के आधार पर कहीं-कहीं पर पेपर आपको देखने को मिल गए होंगे, कई यूट्यूबर्स है वो इसको वीडियोस को चला भी रहे होंगे। तो हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि आप लोगों की इसकी मेरिट कितनी रहने वाली है, इसमें क्या नकल की कुछ संभावनाएं बनी थी कि नहीं बनी थी। कुछ लोग कह रहे हैं नब्बे प्लस चली जाएगी, जैसा कि व्हाट्सएप ग्रुप्स में भी चर्चाएं चल रही है, इसकी मेरिट है वो नाइन्टी प्लस या एट्टी प्लस या एट्टी फाइव प्लस ऐसा जाने की संभावना है। तो साथियों, हम लोग इसमें थोड़ा इसमें विस्तार से डिस्कस करेंगे कि अपन लोगों को ये अवश्य लग रहा है कि पेपर बड़ा सरल था, आ, सरल था तो सभी के लिए था, ऐसा तो था, था नहीं कि दो चार लोगों के लिए अलग पेपर था, दो चार लोगों के लिए थोड़ा टफ पेपर था, सभी के लिए सम्मान ही पेपर था। इस एग्ज़ाम में आप लोगों को काफ़ी टेक्निकली दिक्कत का भी सामना करना पड़ा होगा, तो आप लोग एक बार घबराए भी होंगे, अब मेरा क्या होगा, पेपर होगा कि नहीं होगा। काफ़ी लोग हैं वो एग्ज़ाम नहीं भी दे पाए होंगे किसी कारणवश टेक्निकल इश्यू की वजह से। तो इसमें हम लोग मोटा मोटी चर्चा कर लेते हैं कि कहाँ और क्या-क्या संभावनाएं बन रही है। जहाँ तक मेरा अनुमान है साथियों, यदि इसमें आप लोग ये देखें कि इसमें नकल, यानी हम लोग ये फ्रॉडिंग या नकल बोलें तो कितना परसेंटेज चांस था। मैं मानता हूँ इस ऑनलाइन सिस्टम में इन लोगों के एआई सिस्टम यानी इंटेलिजेंस इंटरफेरेंस आपका जो होता है उसको ट्रैक करने का इन लोगों ने ऐप में सिस्टम डाला हुआ था। व्यक्ति की आवाज़, आपको एग्ज़ाम शुरू होते ही एक पहले लाइन पढ़ाई गई, भारत का संविधान सभी नागरिकों को समानता का अधिकार देता है। ये लाइन आपको इसलिए पढ़ाई गई कि जो व्यक्ति एग्ज़ाम दे रहा है उसकी आवाज़ ये है। जब आपका एग्ज़ाम चला उसके दौरान किसी अन्य व्यक्ति की यदि आवाज़ ट्रेस हुई तो आपका वो आवाज़ है वो सीधा उस यूनिवर्सिटी के पास पहुंच जाएगा। किसके पास पहुंचेगा? यूनिवर्सिटी के पास पहुंचेगा, और वो लोग उसको ट्रैक करते हुए आपको सीधा ही एग्जाम में आपको किसी प्रकार की कोई सुनवाई का मौका ना देते हुए सीधा ही आपको क्या करेंगे, डी बार। क्या कर देते हैं यूनिवर्सिटी, डी बार घोषित कर देगी और उन व्यक्तियों का रिजल्ट भी घोषित नहीं होगा, उनके रोल नंबर भी आएंगे। साथियों, ये मैं इसलिए कह पा रहा हूँ क्योंकि मैंने है वो दो हज़ार उन्नीस से इक्कीस जो कोरोना काल का सेशन चला था उस दौरान हम लोगों ने ऑनलाइन मोड से B.Ed की थी। ये पहली बार ऑनलाइन मोड में एग्ज़ाम नहीं हो रहा है। प्रवेश परीक्षा अवश्य पहली बार करवाई गई है, लेकिन यूनिवर्सिटी दो हज़ार इक्कीस से लेकर के जितने भी एग्ज़ाम्स है B.Ed के, जो भी सेशनल एग्ज़ाम्स होते हैं वो सारे ऑनलाइन मोड में इसी ऐप के माध्यम से करवा रही है। तो जो व्यक्ति 2020 या 2021 में जिन्होंने एग्ज़ाम दिया था, हमारे साथ वाले थे, उनमें से काफ़ी लोग ऐसे हैं जो अभी भी हर छः महीने बाद एग्ज़ाम होता है यूनिवर्सिटी का, हर छः महीने बाद सप्लीमेंट्री या किसी प्रकार से एग्ज़ाम करवाती है यूनिवर्सिटी, वो लोग अभी भी फेल हो रहे हैं, वो लोग अभी भी पास नहीं हो पा रहे हैं। अपन लोग ये कह रहे हैं कि लोगों ने नकल की होगी, यदि नकल से पास हो जाते तो वो लोग भी पास हो जाते हैं। वो लोग अटक यूँ रहे हैं कि वो प्रयास करते हैं कि अपन लोग नकल करें। यदि आप लोगों का मूवमेंट यूनिवर्सिटी को एक परसेंट भी लगा, आपका बीच में शॉर्ट का वीडियो है वो भी आप देख पा रहे होंगे, बीच में स्क्रीन पे आया होगा कि your video downloaded and send, यानी आपका इंटरफेस है वो चेहरा भी आपका टू फेस फाउंड, ऐसा भी बीच बीच में मैसेजेस आया होगा। वो इसीलिए आ रहे थे कि आपका रिकॉर्ड किया जा रहा था सारा कुछ मामला। यदि आपके रिकॉर्डिंग के दौरान उनको एक परसेंट भी डाउट लगता है यदि यूनिवर्सिटी को, उस ऐप को, यदि ऐप है वो यूनिवर्सिटी को ये मैसेज देता है कि आपका यहाँ यहाँ इसे स्टूडेंट ने मिस्टेक किया है या ऐसा कुछ हुआ है, तो उसकी तुरंत जांच होती है और उस व्यक्ति को डिबार कर दिया जाता है, उसका एग्जाम का रिजल्ट भी जारी नहीं होगा। तो नकल करने की जहाँ तक संभावना है, अपन मान सकते हैं कि 10 से 20 परसेंट अपन संभावना मानते हैं कि 10 से 20 परसेंट लोग ऐसे होंगे जिन लोगों ने ऐसा कुछ किया होगा। यदि हम लोग माने ऑल ओवर 3000 लोग थे, 3000 से अपन 3500 मान लें, छत्तीस सौ सैंतीस सौ लोग थे, उनमें से 3000 से लेकर के 3500 लोगों ने एग्ज़ाम दिया होगा साथियों इसमें। क्योंकि इसके पीछे रीज़न ये भी है कि जो यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी ऑफ उत्तराखंड, उसका भी एग्ज़ाम इसी दिन यानी 10 तारीख को था, तो काफ़ी लोगों ने दोनों यूनिवर्सिटी के फार्म भर रखे थे। तो 3000 से 3500 के बीच में यदि अपन इसका रेशियो निकालें 10% या 1%, 1% कितना होगा इसका 30। यदि 10% भी नकल हुआ है तो 300 लोगों ने नकल किया है। अब यदि 20% किया है तो 600 लोगों ने नकल कर लिया होगा। ठीक है ना साथियों, ये नकल जहाँ तक है मेरी समझ है उसके अनुसार नकल होने के चांसेस कम भी रहे होंगे, लेकिन फिर भी कई लोगों ने यदि ज़्यादा है वो इंटेलिजेंसी दिखाई है और नकल की भी है, तो अपन लोग ये मान लें, मेरे हिसाब से इसकी Cut Off मार्क्स है वो seventy five seventy five to eighty. यदि नियमानुसार इसका एग्ज़ाम हुआ है, नकल की गुंजाइश कम रही है, तो 75 टू 80 परसेंटेज के बीच में है वो इसकी Cut Off रहनी चाहिए। क्यों साथियों, जो भी पहले एग्ज़ाम हुए थे, हम लोगों के बीएड के एग्ज़ाम हुए, तो हम लोगों ने इनका जो किताब का सिलेबस है वगैरह वगैरह जो भी हैं, तो हम लोगों ने उसको पढ़ करके उसमें से ऑब्जेक्टिव, हमारे टाइम 35 क्वेश्चन आए थे, 35 में से यदि आपने 30 या 28 कर लिया तो हम लोगों की बीएड मेरे बेंचमेट साथियों के अधिकतर के B.Ed में है वो 80 प्लस, अधिकतर साथियों के 80 प्लस परसेंटेज या 80 के एबो परसेंटेज बने हैं। तो यानी ऑनलाइन जो एग्ज़ाम का पैटर्न है वो उससे अवश्य ही मेरिट आपकी हाई जाने वाली है। तो आप लोग ये भी सजेस्ट कर लें, आप अपने आप को कर देख लें कि आपका कम से कम ये तो रहने ही वाला है, इससे भी प्लस में जा सकता है 75 टू 80 या इससे प्लस। ठीक है साथियों, ये तो रहा मेरिट का। अब आपकी जब मेरिट घोषित हो जाएगी उसके बाद क्या रहने वाला है आप लोगों को देखिए, जो भी आपने फॉर्म भरा उस फॉर्म में आपने जो सेंटर चूज किया, आपने फॉर्म भरते समय जो आपने है वो रीजनल सेंटर सेलेक्ट किया था, वो रीजनल सेलेक्ट सेंटर आपको अलॉट किया जाएगा रिजल्ट हो, जारी होने के बाद। सभी ऑल ओवर इंडिया में साथियों कितनी सीटें हैं, 500, 500 सीटें हैं, 500 अभ्यर्थियों को सेंटर अलॉट किए जाएंगे। आ, कुल ऑल ओवर इनके है वो लगभग 50 के आसपास सेंटर भी हैं। तो कई सेंटरों पे 8-10 एडमिशन होते हैं, यदि किसी सेंटर पे ज़्यादा लोगों ने फॉर्म भरा है तो अधिकतम इस पे है वो एक सेंटर पे 30 लोगों को ये लोग अलॉट करते हैं। तो यदि 30-30 के हिसाब से होता है तो भी आप देख पाएंगे कि काफ़ी सेंटर्स ऐसे रहते हैं जिन पे 8-10 का एडमिशन होता है, काफ़ी सेंटर्स ऐसे होते हैं जिनमें 30-30 सभी का एडमिशन हो जाता है। तो ये लोग एडमिशन है वो इस आधार पे आपको सेंटर अलॉट कर देंगे और फिर आगे की कार्रवाई सारी आपको उस सेंटर के है वो संपर्क में रहते हुए काम करना होगा। जहाँ तक आपके उस सेंटर पे जाने की या डॉक्यूमेंट दिखाने की आवश्यकता है मेरे हिसाब से नहीं रहने वाली है, क्योंकि आपके सारे डॉक्यूमेंट आप स्कैन करके अपलोड कर चुके हैं, सारे डॉक्यूमेंट आप यूनिवर्सिटी को भेज भी चुके हैं पत्राचार के माध्यम से, तो आप लोगों को कहीं कोई जाने की आवश्यकता नहीं रहेगी। फीस भी आपको ऑनलाइन पे करनी होगी आपका सिलेक्शन होने के बाद, सेकेंड ईयर की फ़ीस भी आपसे ऑनलाइन ले ली जाएगी यूनिवर्सिटी की वेबसाइट के माध्यम से। तो आप लोगों को कहीं कोई जाने की आवश्यकता नहीं, पूर्णतः पत्राचार के माध्यम से होने वाला है। और आपके जो रीजनल सेंटर्स रहेंगे उनका व्हाट्सएप ग्रुप होगा, आपको उसमें ऐड कर दिया जाएगा। जो भी यूनिवर्सिटीज़ की कार्रवाई चलेगी वो आप तक सूचना पहुंच जाएगी और आप यूनिवर्सिटी की वेबसाइट को अवलोकन करते रहें, देखते रहें, आपको यूनिवर्सिटी की साइट से भी अपडेट मिल जाएगी। आप किसी जैसे हम लोगों पे यूट्यूबर्स या जो भी व्हाट्सएप के इधर उधर ग्रुप चलते हैं उनकी बजाय इनकी वेबसाइट पे ज़्यादा विश्वास करिएगा, क्योंकि यूनिवर्सिटी की वेबसाइट हमेशा अपडेट रहती है। आपको जो भी ये जो सूचना पट है साथियों, इस सूचना पट पे आप क्लिक करते रहें। दूर जो दूर शिक्षा निदेशालय की वेबसाइट है उसके सूचना पट में बहुत सारी सूचनाएं चलती रहती है। इसमें आप एक ये भी ध्यान रखिएगा, आपसे संबंधित यदि कोई भी सूची है या कहीं कोई है तो उसको आप डाउनलोड करके रख लीजिएगा, प्रिंट करके रख लीजिएगा। ये 4-6 महीने साइड पे रखते हैं फिर वहाँ से हटा लेते हैं। जैसे रिजल्ट हुआ या कोई विज्ञप्ति आई या कोई नोटिफिकेशन आया, वो 4-6 महीने तक रहता है, उसके बाद ये हटा लेते हैं, नया नोटिफिकेशन आ जाता है। तो आप लोग जो भी नोटिफिकेशन आए आपको लगता है कि ये मेरे लिए काम का है, उसको सेव कर लें या प्रिंट करके रख लें, तो आपको कहीं कोई आगे जा कर के दिक्कत नहीं होएगी साथियों। ठीक है, तो ये हम लोगों ने इसके बारे में चर्चा करी।
मेरिट के बारे में आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। इसका रिजल्ट है वो 15 से 20 दिन के अंदर आ जाएगा आपका, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। 15 से 20 दिन बाद रिजल्ट आने वाला है, आपको सेंटर अलॉट हो जाएगा, फीस भरने का है और आपका प्रोग्राम स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है साथियों, एक बार पुनः आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।